Hello guys, welcome back to the new video. तो गाइस कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसके अंदर मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कि मैंने जो है HDFC के money back plus credit card को जो है बंद करने की रिक्वेस्ट दे दी है। एंड फाइनली दोस्तों जो मेरा credit card है वो बंद भी हो चुका है। अब जो है मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि मेरे पास HDFC के टोटल दो credit card थे, जैसे कि मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा भी देता हूँ दोस्तों, ठीक है। सबसे पुराना कार्ड ये मेरा है HDFC का money back plus credit card, जिसको मैंने हाल ही में बंद करवा दिया है एंड टोटली जो है ये डीएक्टिवेट हो चुका है दोस्तों। एंड दोस्तों अब मेरे पास बचा हुआ था HDFC का money back plus credit card, ये एक रुपे वेरिएंट के साथ मुझे मिला था दोस्तों। एंड दोस्तों इनको बंद करने का रीजन क्या है, मैंने एक लास्ट वीडियो बनाई है SBI credit card को मैंने जो है अभी जस्ट बंद करवाया दोस्तों, सिंपली क्लिक credit card को। इवन आपको पता है दोस्तों जो SBI का सिंपली क्लिक credit card है वो बहुत ही पॉपुलर credit card है एंड ऑनलाइन ट्रांजेक्शन पे एक अच्छा खासा कैशबैक वैल्यू आपको प्रोवाइड भी कर देता है। बट नो डाउट उसको बंद कराने का रीजन मैंने उस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर किया था। तो दोस्तों फाइनली दोस्तों इस कार्ड को भी मैंने जो है बंद करने की रिक्वेस्ट दे दी है HDFC में। एंड दोस्तों HDFC Bank की सबसे अच्छी बात मेरे को ये लगती है कि HDFC Bank जो है एक मतलब ऐसा बैंक है उसको मतलब कस्टमर से काफ़ी ज़्यादा लगाव है, मतलब लगाव इन द सेंस कि वो अदर बैंक की तरह ये नहीं करता कि जैसे बार्गेनिंग करता है ना अदर बैंक। अगर दोस्तों आपको SBI credit card जो है बंद करवाना है तो आपको SBI वाले जो है ना इतना ज़्यादा फोर्स करेंगे, इतना ज़्यादा मतलब कन्विंस करने की कोशिश करेंगे कि आप अपने credit card को बंद करना क्यों चाहते हैं, हम आपका जो एनुअल फीस है या फिर आपका चार्जेस लग गए हैं, कोई भी फाइनेंशियल चार्जेस लग गए हैं तो लेट फीस लग गए तो वो आपके रिवर्स कर देंगे, आपका जो कार्ड है लाइफ टाइम फ्री कर देंगे। बट कार्ड वो बंद करने के पीछे मतलब इतना ज़्यादा मतलब कंफ्यूज कर देता है कस्टमर को कि वो नहीं चाहते कि मतलब कोई कस्टमर उनको छोड़ के जाए, मतलब कार्ड को बंद करे नहीं चाहेंगे। बट HDFC का ऐसा कोई सीन है ही नहीं दोस्तों। HDFC सीधा मतलब कि स्ट्रेट एंड फॉरवर्ड है। अगर कस्टमर को credit card रखना है तो रख लो, कोई इश्यू नहीं है। अगर आपको credit card नहीं रखना, आप credit card को बंद करना चाहते हैं तो एक कॉल में दोस्तों आप अपने किसी भी credit card को जो है बंद करवा सकते हैं। एंड सेम डेट को सेम कॉल के ऊपर दोस्तों आपको आपके कार्ड की जो है Close करने की रिक्वेस्ट ले ली जाती है and within seven to ten working days के अंदर आपका जो कार्ड है परमानेंटली ब्लॉक कर दिया जाता है। तो दोस्तों ऐसा ही मेरे साथ जो है इसके साथ हो चुका है दोस्तों, ये कार्ड मेरा प्रॉपरली बंद हो चुका है। एंड सेम एक ही दिन में मुझे कॉल, मैंने कॉल की, उन्होंने कुछ भी मुझसे नहीं पूछा, जस्ट ये पूछा जरूर था कि आप क्यों बंद करना चाहते हो, दैट्स इट. इसके अलावा दोस्तों ऐसे ही सेम टू सेम मैंने इसको भी बंद करवाने की रिक्वेस्ट दी है HDFC में। एंड दोस्तों इन दोनों कार्ड को बंद करने का मेन रीजन मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं। दोस्तों मेन रीजन ये है कि इन दोनों ही कार्ड की जो लिमिट है आपको पता है कि कंबाइन है, इसकी भी कंबाइन है इसके साथ दोस्तों, मतलब कि अगर मैं इसमें से कुछ यूटिलाइजेशन कर लेता हूं तो इन दोनों की जो टोटल लिमिट है वो पंद्रह हज़ार है, यानी कि इस कार्ड की भी पंद्रह है, इस कार्ड की भी दोस्तों पंद्रह हज़ार है। अब पंद्रह हज़ार दोनों में डिवाइड हो चुके हैं, यानी कि सेवेंटी फाइव हंड्रेड का ये credit card बचा हुआ है एंड सेवेंटी फाइव हंड्रेड का ये। अब आप सोच सकते हो कि पचहत्तर सौ रुपये में यानी कि सेवेंटी फाइव हंड्रेड में दोस्तों मैं क्या कुछ खरीद लूँगा।
तो HDFC को मैंने दोस्तों मेल भी डाली है एंड मैंने उनसे फ़ोन पे भी बात की है कि कार्ड की जो लिमिट है मतलब बहुत ज़्यादा कम है। ये एक मेन रीज़न है मेरे को कार्ड बंद करने का। जब उन्होंने मुझसे पूछा कि कार्ड को बंद करना क्यों चाहते हो, तो मैंने उनको यही आंसर दिया कि यूटिलाइजेशन बहुत कम है। उन्होंने पूछा कि क्यों, क्योंकि इनकी जो लिमिट है सर वो कंबाइन एंड लिमिट बहुत ही कम है, तो लिमिट इंक्रीज अगर हो जाती है तो मैं कार्ड को रख लूँगा। तो उन्होंने ऐसा मुझसे कुछ भी मतलब कि नहीं कहा उन्होंने कि हम आपकी लिमिट को इंक्रीज कर देंगे, आप कार्ड को रख लो। तो वो कहते हैं कि अगर आपने कार्ड बंद करना तो आप कार्ड बंद कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। तो सबसे बेस्ट लगता है मेरे को ये तरीका उनका कि वो मतलब कि ज़्यादा बार्गेनिंग सिस्टम नहीं करते। कार्ड रखना चाहता है कस्टमर तो रख सकता है, बंद करना चाहता है तो बंद कर सकता है, यानी कि कभी भी कार्ड ले सकता है और कभी भी कार्ड बंद कर सकता है, बहुत ही ईजी है। बट दोस्तों ये जो credit card है HDFC के, आपको पता है कि HDFC bank state and forward bank है, जैसा कि मैंने आपको वीडियो के दौरान बताया दोस्तों। तो यहाँ पे HDFC के credit card को ईजिली कोई पर्सन नहीं ले सकता, मतलब कि काफ़ी कुछ देखते हैं HDFC credit card अपने कस्टमर के ऊपर, ठीक है। जब भी वो कोई कोई नया बंदा मतलब credit card को अप्लाई करता है तो पहले वो क्रॉस चेक करते हैं कि कौन बंदा अप्लाई कर रहा है, उसका स्टेटस क्या है, मीन उसका जो सिबिल का स्टेटस क्या है, ठीक है, उसकी इनकम क्या है, तो उसी के बेस पे ये credit card को प्रोवाइड करता है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे मेरे पास HDFC के दो सेविंग अकाउंट है, एक मेरी वाइफ के नाम पे, एक मेरे नाम पे दोस्तों। एंड उसके अंदर जो उनका मेंटेन बैलेंस होता है वो मैंने मेंटेन रखा हुआ है, ट्रांजेक्शन भी अच्छी खासी होती रहती है, बट फिर भी मेरे को जो लिमिट है HDFC ने पंद्रह हज़ार के दी, दोनों ही कार्ड के ऊपर कंबाइन कर दी। चलो कंबाइन कर दी एक अलग इशू है, बट मेन जो लिमिट है वो पंद्रह हज़ार है। पंद्रह हज़ार में आपको पता है कितनी की आप शॉपिंग कर लेते हो अगर आप रूटीन में credit card को यूज़ करते हो हर मंथ। तो दोस्तों आपको पता है कि पंद्रह हज़ार रुपये में आप क्या ही कुछ खरीद लोगे। कोई ओकेज़न आया, जैसे कि दिवाली पे कोई आ, सेल चल रही है, दशहरे पे कोई सेल चल रही है, तो आप इसको यूज़ ही नहीं कर सकोगे, क्योंकि पंद्रह हज़ार में आप क्या कौन सा फ़ोन खरीद लोगे या क्या शॉपिंग कर लोगे। तो इसी चीज़ को देखते हुए दोस्तों मैंने इन दोनों ही कार्ड को बंद किया है। एंड मैं मेरे को ये लग रहा है दोस्तों कि अब दोनों कार्ड मेरे बंद हो जाएंगे परमानेंटली। दोस्तों एक तो हो चुका है, दूसरा एक कार्ड मेरा बंद हो जाएगा। अब दोस्तों जैसे ये कार्ड बंद होते हैं परमानेंटली, तो मैंने एक महीने बाद जो है इनमें से एक credit card को दोबारा से अप्लाई करना है। तो जैसे ही मैं कार्ड को अप्लाई करूंगा, मेरे को ये तो पता है कि मेरा जो कार्ड है वो इजीली अप्रूव हो जाएगा, नो डाउट, बट मुझे जो लिमिट है अभी पंद्रह हज़ार मिली है, तो अब की बार मुझे इसका तीन गुना लिमिट आराम से मिल जाएगी। मैं मान के चल रहा हूँ कि मेरे को जो है HDFC अब की बार फिफ्टी थाउजेंड लिमिट ईजिली प्रोवाइड कर देगा। तो यानी कि अगर मेरी लिमिट फिफ्टी थाउजेंड हो जाती है किसी एक credit card की HDFC में, तो उसी के बेस पर मैं दूसरा credit card भी ले सकता हूँ, क्योंकि उसमें यह होगा कि मेरे को इसमें अलग रिवॉर्ड सेक्शन मिल जाता है, इसमें मेरे को अलग रिवॉर्ड एंड कैशबैक ऑप्शन मिल जाता है। तो दो कार्ड रखने का रीज़न तो ये होगा, अदरवाइज आप एक ही कार्ड रखें तो बेस्ट होगा अगर आपकी जो लिमिट है वो कंबाइन होती है। बाकी आपको पता है कि हर कार्ड के जो बेनिफिट्स है वो सेपरेट सेपरेट होते हैं। एंड दोस्तों इन दोनों credit card में ये बिल्कुल लाइफ टाइम फ्री था, इसका कोई भी ज्वाइनिंग एनुअल फीस नहीं था। एंड इसके चार सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी मुझे एनुअल फीस देनी पड़ती है।
तो अननेसेसरीली मैं इसके चार सौ निन्यानवे प्लस जीएसटी क्यों पे करूं जबकि मैं इसको उतना यूज़ नहीं कर पा रहा हूं, इसकी कोई ज़्यादा यूटिलाइजेशन नहीं है। टाटा ऐप के ऊपर अगर आप ज़्यादा इस कार्ड को यूज़ करते हो तभी आपको जो है वहाँ पे पाँच परसेंट तक का अनलिमिटेड कैशबैक मिल जाता है। अदरवाइज आप कहीं अदर ट्रांजेक्शन करोगे तो आपको दो परसेंट का कैशबैक मिल जाता है। बाकी दोस्तों जो अदर स्पेंड्स पे होता है वहाँ पे एक परसेंट ही मिलता है आप लोगों को। तो उतने खास तगड़े बेनिफिट भी नहीं थे इस कार्ड के। अगर आप इसको टाटा की ऐप पे यूज़ कर रहे हो तो one of the best card हो सकता है आपके लिए दोस्तों। बाकी दोस्तों आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना कि मैंने जो ये कार्ड को बंद करने का डिसीजन लिया है ये मैंने सही लिया या फिर नहीं लिया, आप मुझे ज़रूर से सजेस्ट कर सकते हो। बाकी दोस्तों वीडियो आप लोगों को कैसी लगी ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करना एंड चैनल पर पहली बार विजिट करो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।